एक समय था कि कोई अपने आप को स्नातक या एमए कहते हुए गर्व से फूला नहीं समाता था। नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा विषय है शिक्षा का बदलता चेहरा, जिस पर हम बात कर रहे हैं एक फ़ीचर किस तरह से लिखा जाए। आज हम ऑडियो लेसन में इसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। एक आज है कि एमए करने वाला बगलें झाँक रहा है, उसे समझ नहीं आता है कि वह एमए की डिग्री को लेकर क्या करे। नौकरी के लिए एमए की कोई अहमियत ही नहीं है। नौकरी छोटी हो या बड़ी, सरकारी हो या निजी, सब काम को देख रहे हैं, अनुभव को देख रहे हैं, प्रोडक्शन को देख रहे हैं, उनके लिए डिग्रियाँ बेमानी हैं। सन 2000 तक तो डिग्रियों की फिर भी कोई पूछ थी, लेकिन 21वीं सदी में प्रवेश करते ही मानो शिक्षा में निजीकरण का बोलबाला हो गया। तकनीकी शिक्षा और कंप्यूटर अनिवार्य हो गए। कॉलेज की सैद्धांतिक शिक्षा बिल्कुल बेकार हो गई। आज स्थिति यह है कि बीए एमए लगभग बेकार घूमते हैं, जब तक वे कंप्यूटर, बीएड या अन्य कोई व्यावसायिक डिग्री ना ले लें। उनके लिए नौकरी के द्वार नहीं खुलते हैं। और लगभग यही स्थिति अन्य विद्यार्थियों की भी है, चाहे उन्होंने बीकॉम किया हो या बीएससी किया हो। पहले हर छात्र लगभग 10-12 तक पढ़ने के बाद कॉलेज में पढ़ने का सपना संजोता था। उसके लिए शिक्षित होना सपने के समान था। उसके लिए वह व्यावसायिकता को भी नज़रअंदाज कर जाता था। लेकिन आज ज़माना बहुत जागरूकता का है। आज स्थिति यह है कि स्कूल कॉलेज की शिक्षा प्रणाली एक तरफ हाशिए पर आ गई है। जागरूक माता-पिता प्राइवेट प्रशिक्षण को महत्व देने लगे हैं। बच्चे के पैदा होते ही उन्हें प्री प्राइमरी स्कूल में प्रवेश पाने के लिए संघर्ष करना पड़ता है। इसके लिए घर-घर खुले प्रशिक्षण केंद्रों की शरण में जाना पड़ता है। स्कूल में पढ़ते हुए भी बच्चे ट्यूशन पर अधिक निर्भर रहने लगे हैं और स्कूल पर कम। अच्छे से अच्छे स्कूलों की भी यही दशा है। माता-पिता को चैन नहीं है और वे चाहते हैं कि उनका बच्चा नब्बे प्रतिशत से अधिक अंक लेकर के आए और प्रथम आए। इसके चलते योग्य शिक्षकों ने प्राइवेट डॉक्टरों की तरह प्राइवेट ट्यूशन अकादमियाँ खोल ली हैं। वे आठ दस हज़ार की सीमित आय की बजाय हजारों लाखों कमाने लगे हैं। घर घर में ट्यूशन सेंटर खुल गए हैं। कितने ही बेरोजगारों को इससे आजीविका मिली है। कक्षा बारह तो मानो वाटरलू का मैदान हो गई है और यह साल हर बच्चे के लिए टर्निंग पॉइंट होता है। इसलिए माता-पिता बच्चे इस वर्ष पर सबसे अधिक ध्यान देते हैं और विज्ञान के बच्चे पूरा वर्ष ट्यूशन और कोचिंग की चक्कर लगाते हैं। उसके बाद प्रवेश परीक्षा के लिए रिफ्रेशर या क्रैश कोर्स करते हैं। पढ़ाई उनके लिए युद्ध के मैदान के समान हो जाती है।
अच्छी शिक्षा के लिए प्राइवेट कोचिंग सेंटरों पर भरोसा करने लगे हैं और यही कारण है कि यह सेंटर एक बड़ी रकम फीस के तौर पर वसूल कर लेते हैं। अधिकांश छात्र कक्षा बारहवीं के बाद इंजीनियर, डॉक्टर, वकील, सीए आदि के व्यवसाय खोज लेते हैं और इनमें असफल रहते हैं। वह छात्र वैकल्पिक तौर पर कॉलेज की एक शिक्षा की ओर मुड़ जाते हैं। इसलिए कॉलेज की पढ़ाई तो दूसरी श्रेणी की बनकर के रह गई है। कुछ अच्छे कॉलेजों में जो व्यावसायिक या तकनीकी पाठ्यक्रम चल रहे हैं उनको छोड़ दें तो शेष कॉलेज मानो टाइम पास करने का माध्यम बनकर रह गए हैं। यह था हमारी शिक्षा के बदलते स्वरूप पर हमारा आज का फ़ीचर लेखन। अगर आपको इस तरह की फीचर्स के लिए बुक परचेज करनी है तो हमने बुक सेलर का नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, आप वहां से जाकर के इस बुक को परचेज कर सकते हो। Thank you for watching and thank you for your time.